Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज का वीडियो है Basketball से रिलेटेड, उसके रूल्स मेजरमेंट्स से। जैसा कि ये Basketball से रिलेटेड चौथा वीडियो है। इससे पहले मैं एथलेटिक्स से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस को पाँच छः वीडियो में कवर कर चुकी हूँ एंड Volleyball, Badminton, Hockey से रिलेटेड भी। तो दोस्तों, यदि आप physical education के कॉम्पिटिटिव एग्जाम का किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है और हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज क्वेश्चन पर बनाए गए हैं और चैप्टर वाइज प्रैक्टिस भी एमसीक्यूज का कराया गया है। तो आप मेरे चैनल पे सभी वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। सभी क्वेश्चंस को देखिएगा दोस्तों, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन है दोस्तों कि अगर ए टीम का खिलाड़ी फ्री थ्रो शूट कर रहा हो तो एंड लाइन से पहला फ्री थ्रो रिबाउंड क्षेत्र किस टीम के खिलाड़ी के लिए होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, विपरीत टीम के लिए। यानी कि एक खिलाड़ी फ्री थ्रो शूट कर रहा हो तो एंड लाइन से पहला फ्री थ्रो रिबाउंड क्षेत्र किस टीम के लिए होता है? तो विपरीत टीम के लिए होता है। नेक्स्ट है, पहला फ्री थ्रो रिबाउंड क्षेत्र एंड लाइन से कितनी दूरी पर और कितना चौड़ा होता है? तो ये होता है 1.75 मीटर एंड लंबा दूरी, दूरी पर एंड 0.85 मीटर चौड़ा होता है। नेक्स्ट है, फ्री थ्रो के दौरान एक लाइन की तरफ से क्रमशः खिलाड़ियों की क्या स्थिति रहती है जब फ्री थ्रो होता है तब? तो विपरीत खिलाड़ी होता है, फिर साथी खिलाड़ी होता है, फिर विपरीत खिलाड़ी होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्री थ्रो लेते समय कितने साथी खिलाड़ी प्रतिबंधित क्षेत्र के अंदर रह सकते हैं? तो एक भी साथी खिलाड़ी नहीं रह सकते हैं प्रतिबंधित क्षेत्र के अंदर फ्री थ्रो लेते समय। नेक्स्ट है, फ्री थ्रो लेते समय आक्रामक टीम के कितने खिलाड़ी थ्री पॉइंट गोल एरिया क्षेत्र में रह सकते हैं? थ्री पॉइंट गोल एरिया की बात कर रहा है तो फ्री थ्रो लेते समय तो वहां पे रह सकते हैं तीन खिलाड़ी। यानी जब आप फ्री थ्रो ले रहे हैं तो जो आक्रामक टीम के खिलाड़ी हैं वो थ्री पॉइंट गोल एरिया के अंदर तीन खिलाड़ी रह सकते हैं। नेक्स्ट है, फ्री थ्रो लेते समय फ्री थ्रो करने वाला खिलाड़ी कोई वायलेशन करता है और बॉल बास्केट में चली जाती है तो निर्णय क्या होगा?
तो निर्णय होगा कि कोई पॉइंट नहीं मिलेगा उसको और दूसरी टीम को थ्रो इन मिलेगा। वायलेशन का मतलब होता है दोस्तों नियमों का उल्लंघन। नेक्स्ट है फ्री थ्रो बास्केट में परिवर्तित हो जाए। जब फ्री थ्रो हो रहा है, वो फ्री थ्रो कर रहा है, वो बास्केट में परिवर्तित हो जाए, यानी बास्केट में चला जाए और उस टीम के दूसरे खिलाड़ी द्वारा वायलेशन किया जाए तो निर्णय क्या होगा? यानी कि वो फ्री थ्रो कर रहा है, उससे वो, वो जो फ्री थ्रो है बास्केट में परिवर्तित हो जाए और दूसरे खिलाड़ी वायलेशन करे, नियमों का उल्लंघन करे, तो निर्णय क्या होगा? तो निर्णय होगा एक पॉइंट तथा विपरीत टीम को फ्री थ्रो मिलेगा, एक पॉइंट मिलेगा और विपरीत टीम को थ्रो इन मिलेगा। क्या मिलेगा? थ्रो इन। ठीक है, यदि वो फ्री थ्रो लेते समय वही खिलाड़ी वायलेशन करता है तो उसको कोई पॉइंट नहीं मिलेगा, दूसरे टीम को थ्रो इन मिलेगा। लेकिन जब वो फ्री थ्रो कर रहा है और वो बास्केट में परिवर्तित हो जाए, दूसरा खिलाड़ी वायलेशन करे तो उसको एक पॉइंट मिलेगा और दूसरे टीम को यानी विपरीत टीम को थ्रो इन मिलेगा। नेक्स्ट है Basketball से संबंधित निम्न में से क्या गलत है? ऑप्शन है ए है इस खेल में एक अधिकारी 24 सेकेंड ब्लॉक ऑपरेटर होता है, ए पॉइंट सही है। बी है थ्री पॉइंट गोल एरिया के बाहर से शॉट बास्केट में परिवर्तित हो तो अंपायर दोनों हाथों से तीन तीन उंगलियां दिखाता है। सी है अगर खिलाड़ी तीन पॉइंट के लिए प्रयास कर रहा हो तब अंपायर एक हाथ उठाकर तीन उंगलियां दिखाता है। डी है खिलाड़ियों की जर्सी पर नंबर चार से निन्यानवे तक होते हैं, यही आपका गलत है क्योंकि चार से पंद्रह तक होते हैं जर्सी पर नंबर। नेक्स्ट है अगर अंपायर को तेरह नंबर की जर्सी वाले खिलाड़ी से संबंधित कुछ बताना हो तो हाथों की क्या स्थिति होगी? तो हाथ बार बार घुमाकर दिखाएगा वो। नेक्स्ट है तकनीकी फाउल होने पर अंपायर क्या इशारा करता है? तो तकनीकी फाउल होने पर अंपायर एक हाथ की हथेली दिखाकर दूसरे हाथ के एक उंगली लाकर टी बनाता है, जैसा कि आप देखे होंगे। नेक्स्ट है मध्यांतर के समय को जोड़कर कुल कितने मिनट का खेल होता है? जैसा कि दोस्तों दस दस मिनट के चार क्वार्टर्स होते हैं और प्रत्येक क्वार्टर के मध्य दो मिनट का अंतर होता है और मध्यांतर पंद्रह मिनट का होता है। तो आप जोड़ लीजिए दस चौका सौ, दस दस मिनट का दस चौ चालीस हो गया एंड पंद्रह मिनट का मध्यांतर पचपन हो गया और दो दो मिनट जो क्वार्टर ब्रेक होता है वो हो गया, तो पचपन चार उनसठ यानी कि कुल उनसठ मिनट हो जाएगा आपका। कितनी हो जाएगा? कुल उनसठ मिनट।
नेक्स्ट है, अगर मैच टाई हो जाए तो अतिरिक्त समय कितने अवधि का होता है? तो मैच अगर टाई हो जाए तो मैच पाँच दो पाँच, यानी पाँच पाँच मिनट का टाइम दिया जाएगा और दो मिनट मध्यांतर होगा। ठीक है? नेक्स्ट है दोस्तों कि पहले हाफ़ में एक टीम को कितने टाइम आउट दिए जाते हैं? तो पहले हाफ़ में एक टीम को दो टाइम आउट दिया जाता है। एंड दोस्तों, इसमें पहले हाफ़ में एक टीम को दो टाइम आउट और दूसरे हाफ़ में एक टीम को तीन टाइम आउट दिया जाता है। ये ध्यान में रखिएगा, और प्रत्येक टाइम आउट एक एक मिनट का होता है। नेक्स्ट है, एक मैच में एक टीम कुल कितने टाइम आउट ले सकती है? तो पाँच टाइम आउट ले सकती है। जैसा कि पहले हाफ़ में एक टीम दो टाइम आउट, दूसरे हाफ़ में तीन टाइम आउट, कुल पाँच टाइम आउट ले सकता है। नेक्स्ट है, एक टाइम आउट कितने समय का होता है? तो एक टाइम आउट एक मिनट का होता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, अगर कोई टीम पहले हाफ़ में दो की जगह एक ही टाइम आउट लेती है तो दूसरे हाफ़ में जो तीन टाइम आउट मिलते हैं उस स्थिति में कितने टाइम आउट मिलेंगे? तो जो नियम है दोस्तों वही रहेगा, एक पहले हाफ़ में चाहे एक टाइम आउट ले चाहे दो, लेकिन दूसरे हाफ़ में वह तीन टाइम आउट हो तो तीन ही टाइम आउट लेगा। नेक्स्ट है, अतिरिक्त समय में एक टीम को कितने टाइम आउट मिलते हैं? तो दोस्तों जो अतिरिक्त समय होता है उसमें एक टाइम आउट एक टीम को मिलता है। नेक्स्ट है, Basketball खेल के लिए, खेल के किसी नियम का उल्लंघन करना तकनीकी रूप से क्या कहलाता है? तो दोस्तों नियम का उल्लंघन करना वायलेशन कहलाता है Basketball में। नेक्स्ट है, तीन सेकेंड का उल्लंघन करना कौन सा फाउल कहलाएगा? तो ये भी कहलाएगा वायलेशन। नेक्स्ट है, बॉल को हाथ में लेकर दौड़ना किस प्रकार का फाउल कहलाता है? वायलेशन, ये भी वायलेशन होगा। नेक्स्ट है, डबल ड्रिबल किस प्रकार का फाउल कहलाता है? तो ये भी होता है आपका वायलेशन, यानी कि वायलेशन में ट्रै-, ट्रैवलिंग यानी कि टहल रहे हैं, डबल ड्रिबल, ठीक है, ये आपका होगा वायलेशन में आ जाएगा, यानी कि नियमों का उल्लंघन ही वायलेशन कहलाता है Basketball में। नेक्स्ट है, खिलाड़ी के जर्सी के पीछे नंबर की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है दोस्तों? तो जर्सी के पीछे लंबाई चौड़ाई बीस गुणे दो सेंटीमीटर होता है। तो पीछे जर्सी के पीछे लंबाई चौड़ाई बीस गुणे दो सेंटीमीटर और आगे की तरफ दस गुणे दो सेंटीमीटर होता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, दो हाफ के मध्य कितने मिनट का मध्यांतर होता है दोस्तों? दस दस मिनट के चार क्वार्टर्स होते हैं और पहला हाफ बीस मिनट का होता है, दस दो दस का, उसके बाद पंद्रह मिनट का मध्यांतर होता है। तो दो हाफ के मध्य कितने मिनट का मध्यांतर होता है? तो पंद्रह मिनट का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, थ्रो इन के समय अंपायर उस खिलाड़ी से ज्यादा से ज्यादा कितनी दूरी पर रह सकता है? तो थ्रो इन के समय उस खिलाड़ी से वो ज्यादा से ज्यादा रह सकता है चार मीटर की दूरी पर। कितने मीटर की? चार मीटर की दूरी पर। नेक्स्ट है, थ्रो इन के दौरान एक खिलाड़ी को कितने समय के अंतर्गत बॉल फेंकनी पड़ती है? तो पांच सेकंड के अंदर। थ्रो इन के दौरान खिलाड़ी को पांच सेकंड के अंदर बॉल फेंकनी पड़ती है। नेक्स्ट है, थ्रो इन के दौरान विपरीत खिलाड़ी कम से कम कितनी दूरी पर रह सकता है? जब एक मीटर की दूरी पर। कितने मीटर की दूरी पर थ्रो इन के दौरान विपरीत खिलाड़ी खड़ा रहेगा? एक मीटर की दूरी पर कम से कम। नेक्स्ट, निर्धारित समय से कितनी अवधि तक टीम कोर्ट पर ना आए तो दूसरी टीम को विजयी घोषित कर दिया जाता है? तो पंद्रह मिनट। ठीक है, तीस सेकंड के अंदर आना होता है। अगर पंद्रह मिनट तक कोई ना आए तो दूसरी टीम को विजयी घोषित कर दिया जाता है। नेक्स्ट, अगर एक टीम निर्धारित समय के पंद्रह मिनट के अंदर ना आए या खेलने के लिए इनकार कर दे तो दूसरी टीम को विजयी होने के साथ साथ कितने अंक दिए जाएंगे? कितने अंक दिए जाएंगे? तो बीस जीरो। नेक्स्ट है, कम से कम कितने खिलाड़ी होने पर Basketball का मैच खेला जा सकता है? तो पांच खिलाड़ी। जैसा कि Basketball में कुल बारह खिलाड़ी होते हैं और मैच खेलने वाले जो है वो पांच होते हैं और सात खिलाड़ी आपके स्थानापन्न होते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, एक क्वार्टर में एक टीम के कितने फाउल होने के पश्चात पेनाल्टी के रूप में फ्री थ्रो दिया जाता है? तो चार फाउल होने के पश्चात पेनाल्टी के रूप में फ्री थ्रो दिया जाता है। नेक्स्ट, अगर मैच टाई हो जाए और किसी एक टीम के चार फाउल चौथे क्वार्टर में हो चुके हों तो पांच मिनट के अतिरिक्त समय में चार फाउलों की स्थिति क्या रहेगी? तो अतिरिक्त समय में भी चार फाउल यथावत रहेंगे। नेक्स्ट है, अगर किसी टीम के चार फाउल एक क्वार्टर में हो गए हों और उस टीम ने एक फाउल और किया हो जिसमें खिलाड़ी शूटिंग एक्शन में न हो तो निर्णय क्या होगा? तो निर्णय दो फ्री थ्रो मिलेंगे उसको। नेक्स्ट है, Basketball का मैच कैसे शुरू होता है दोस्तों? तो जंप बॉल से शुरू होता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, जंप बॉल का प्रयोग कब कब होता है? तो सिर्फ मैच शुरू करने के लिए जंप बॉल का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, जब मैच के आखिरी दो मिनट बच जाएं तो किसी टीम को टाइम आउट नहीं मिलेगा। इस दौरान बॉल डेड हो जाए या बॉल बाहर चला जाए या जब घंटी घड़ी बंद कर दी जाए तो स्वतः ही एक टाइम आउट दिया जाता है। उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं तकनीकी टाइम आउट।
नेक्स्ट है, खिलाड़ियों की जर्सी पर कहाँ से कहाँ तक नंबर अंकित होते हैं? तो चार से पंद्रह तक होते हैं। कितने? चार से पंद्रह तक। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। कोई भी डाउट होगा तो मुझे कमेंट में जरूर बताइए, कहीं भी मिस्टेक होगा तो भी बताइए दोस्तों। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया कीजिए और डेली बेसिस बने रहिए मेरे चैनल पे, जहां आपको फ्री में एमसीक्यूज एंड सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी चीज़ें प्रोवाइड कराई जाती हैं। तो फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।